नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर HARIHAR Nath Trivedi अपने इस यूट्यूब चैनल में एक बार पुनः आपका स्वागत करता हूं। आज मैं आप लोगों के साथ होम्योपैथिक की औषधि एवेना सैटाइवा के विषय में बताने जा रहा हूं। एवेना सैटाइवा औषधि मस्तिष्क तथा स्नायु प्रणाली पर विशेष क्रिया करती है। शरीर में किसी प्रकार से टी.बी रोग होने या कमजोरी लाने वाली बीमारी के बाद इसका सेवन करने से शरीर जल्दी पुष्ट और रोगी ताकतवर हो जाता है। समस्त स्नायु और मस्तिष्क का ठीक प्रकार से काम ना करने के कारण स्नायुविक सुस्ती, सेक्स क्रिया का कम हो जाना, नींद न आना, अनजाने में वीर्य का निकल जाना, बहुत दिनों तक वीर्य का अपने आप निकल जाने से रोगी में बहुत अधिक कमजोरी आ जाती है तथा शराब पीने के कारण उत्पन्न स्नायु रोग आदि को ठीक करने के लिए
Avena Sativa औषधि का उपयोग करना चाहिए। एवेना सैटाइवा औषधि की सेवन से अफीम और माफिया की आदत छूट जाती है और किसी प्रकार की हानि भी नहीं होती है। लकवा रोग, मिर्गी रोग, डिप्थीरिया रोग के बाद होने वाला लकवा रोग तथा आमवात रोग को ठीक करने के लिए एवेना सैटाइवा औषधि का प्रयोग करना चाहिए। सर्दी जुकाम तथा नजला रोग को ठीक करने के लिए एवेना सैटाइवा औषधि की 20-20 बूंदों की मात्रा को गुनगुने पानी में डालकर सेवन करें तथा इसका सेवन एक एक घंटे के बाद करना चाहिए। एवेना सैटाइवा औषधि विभिन्न लक्षणों में उपयोग में लाया जाता है। सिर से संबंधित लक्षण, स्त्रियों को मासिक धर्म के शुरू होने के समय में होने वाला स्नायुविक सिर दर्द के साथ खोपड़ी में जलन होने पर एवेना सैटाइवा औषधि का उपयोग लाभदायक है। सिर के पीछे के भाग में दर्द होने के साथ पेशाब में फास्फेट पदार्थ का आना, मासिक धर्म के समय में अधिक कष्ट होना तथा शरीर में खून की कमी होना, इस प्रकार के लक्षणों से पीड़ित स्त्री रोगी के रोग को ठीक करने के लिए एवेना सैटाइवा औषधि का उपयोग करना चाहिए। पेट से संबंधित लक्षण, पेट में अधिक वायु हो जाने के कारण पेट का फूलना, स्नायु शूल, नाड़ियों में दर्द होना, कई घंटे के बाद ही ऊपरी पेट में इसी प्रकार का दर्द होना, बार बार पीले रंग के दस्त आना, मल द्वार में जलन होना, इस प्रकार के लक्षण होने पर एवेना सैटाइवा औषधि का उपयोग करना चाहिए। संबंध, अल्फा अल्फा औषधि की तुलना एवेना सैटाइवा औषधि से कर सकते हैं। एवेना सैटाइवा औषधि की मूलार्क शक्ति की 20 बूंद की मात्रा आधे कप गुनगुने पानी में डालकर सेवन करना चाहिए। बहुत ज़्यादा कमजोरी हो तो एक एक घंटे के अंतराल पे पहले दिन सेवन करें, तत्पश्चात अगले दिन से आप सुबह दोपहर शाम लगातार पंद्रह दिनों तक सेवन करें। आप देखेंगे कि आपको बहुत ज़्यादा लाभ होगा और आपकी शक्ति वापस आ जाएगी। आपको आज का हमारा ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में लिखकर अवश्य बताइएगा। चलते चलते आपसे पुनः अनुरोध है कि आप हमारे इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। इसके लिए आपको बेल आइकन को प्रेस करना है। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।